हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है EDUCATION BITE पर। मैं D.El.Ed 3rd semester की Science की क्लास लेकर आई हूँ, जिसमें आज जो मैं आपका चैप्टर शुरू करने जा रही हूँ वो है आपका असंक्रामक रोग। साथ साथ हम कुछ संक्रामक रोगों के बारे में भी पढ़ेंगे, पर जो आपका सिलेबस में टॉपिक दिया गया था वो था आपका असंक्रामक रोग, यानी कि ऐसे रोग जो एक दूसरे के संपर्क में आने से नहीं फैलते हैं वो कहलाते हैं आपके असंक्रामक रोग। तो चैप्टर स्टार्ट करने से पहले हम स्वास्थ्य के बारे में कुछ जानकारी ले लेते हैं कि डब्ल्यू एच ओ ने क्या परिभाषा दी है स्वास्थ्य के लिए, यानी कि कोई व्यक्ति स्वस्थ है तो वो क्या उसके लिए कोई मानक निर्धारित किया है, उसके बारे में जानना भी ज़रूरी है। तो स्वास्थ्य क्या होता है कि एक व्यक्ति का स्वास्थ्य अच्छा तभी माना जाता है जब वह सभी प्रकार की बीमारियों से मुक्त हो, साथ साथ क्या हो, शारीरिक या मानसिक कार्य को प्रभावी ढंग से कर सकता है, तभी वह व्यक्ति स्वस्थ माना जाएगा। ठीक है, एक तो उसमें बीमारियाँ ना हो और दूसरा क्या है, शारीरिक और मानसिक जितने भी कार्य हैं उनको प्रभावी रूप से वो कर पाएगा, तभी उसका जो स्वास्थ्य है वो अच्छा माना जाएगा। डब्ल्यू एच ओ ने क्या कहा है, तो डब्ल्यू एच ओ के अनुसार स्वास्थ्य जो है वो एक वह स्थिति है जिसमें पूर्ण शारीरिक, मानसिक और सामाजिक संपन्नता होती है, ना कि केवल बीमारियाँ या पीड़ा का ना होना। डब्ल्यू एच ओ ने कहा है कि बीमारियाँ या पीड़ा नहीं है, इसका मतलब ये नहीं है कि उसका स्वास्थ्य अच्छा है। उसका स्वास्थ्य तभी अच्छा माना जाएगा कि क्या है, जब वो शारीरिक, मानसिक और सामाजिक इन तीनों रूपों से संपन्न भी होगा और बीमारियाँ और पीड़ा नहीं होगी। ठीक है, केवल बीमारी और पीड़ा नहीं है और सामाजिक या मानसिक रूप से वो ठीक नहीं है या संपन्न नहीं है तो वो व्यक्ति स्वस्थ नहीं होगा, मतलब माना नहीं जाएगा स्वस्थ। नेक्स्ट आते हैं रोगों का प्रकार। तो रोग आपके दो प्रकार के होते हैं, पहला है आपका संक्रामक रोग और दूसरे होते हैं आपके असंक्रामक रोग। दोनों को हम तुलना करते हुए पढ़ेंगे तो ये हमें आसानी से याद हो जाएंगे। संक्रामक रोग क्या होते हैं, प्रत्यक्ष रूप से एक दूसरे व्यक्ति, एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति को संक्रमित करते हैं। जैसे जुकाम बहुत अच्छा एग्जाम्पल है जुकाम और खांसी का। अगर आपको जुकाम या खांसी होती है, आपके आसपास कोई ऐसा व्यक्ति है, घर में भी किसी को हो जाती है जुकाम खांसी, तो आप देख पाएंगे कि दूसरे को भी घर में और जो व्यक्ति हैं उनको भी हो जाती है, यानी कि एक से दूसरा संक्रमित हो जाता है। ठीक है, लेकिन असंक्रामक रोगों में क्या है, ऐसा नहीं होता, आप उस व्यक्ति के संपर्क में रहोगे फिर भी आपको वो बीमारी नहीं होगी। तो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति को संक्रमित नहीं करते हैं ये। नेक्स्ट है आपका कि ये जो संक्रामक रोग हैं संपर्क में आने से फैलते हैं, पर असंक्रामक रोग क्या होते हैं, संपर्क में आने से नहीं फैलते हैं। जैसे आप ले सकते हैं डायबिटीज़ का एग्जाम्पल। डायबिटीज़ अगर आपके घर में, आजकल तो मोस्टली सभी के घर में कोई ना कोई एक व्यक्ति को होती ही है डायबिटीज़, या फिर ब्लड रक्तचाप जो बोलते हैं, हाई ब्लड प्रेशर या फिर लो ब्लड प्रेशर, इनकी बीमारियां भी होती ही हैं। तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि एक से दूसरे को हो ही जाएगी, ठीक है, एक से दूसरे को ये नहीं होती हैं। लेकिन संक्रामक रोगों में क्या है, अगर एक को जुकाम है दूसरे को हो सकता है।
तो संक्रामक रोग होते हैं, एक दूसरे से फैलते हैं और असंक्रामक ये फैलते नहीं हैं। ये आनुवांशिक होते हैं, जैसे डायबिटीज़ है ये आनुवांशिक है, अगर आपके घर में किसी को पेरेंट्स को है तो फिर आपको भी हो सकती है इस तरीके से, ठीक है। दादी बाबा को है तो फिर पापा को आ सकती है, तो ये आपकी रहती है आनुवांशिक। आगे बढ़ते हैं, इनके एग्जाम्पल्स देख लीजिए। हैजा, इन्फ्लुएंजा, टीबी, टीबी यानी कि वही आपकी ट्यूबरक्लोसिस, तपेदिक क्षय रोग बोलते हैं इसको। और इसमें आप क्या जाएंगे, मधुमेह, उच्च रक्तचाप, निम्न रक्तचाप और हृदय रोग इत्यादि आपकी जो होंगी वो असंक्रामक रोगों में आ जाएंगी। अब पहला है आपका जापानी मस्तिष्क ज्वर। यह जो है आपका क्वेश्चन पूछा गया है दो तीन बार, और ये आपकी एक संक्रामक बीमारी है, मच्छरों के काटने से ये फैलती है और एक वायरस जो है, वायरस के द्वारा ये फैलती है, तो ये संक्रामक बीमारी है। यह एक प्रकार का दिमागी बुखार होता है, इसमें आर्बो वायरस से ये बीमारी फैलती है, यानी कि एक घातक बीमारी है, महामारी का रूप भी ये धारण कर लेती है। और इस बीमारी के जो वाहक होते हैं वो मच्छर होते हैं, ठीक है। मच्छर ये आरोवा वायरस लेके जाते हैं, तो वाहक का काम कौन कर रहे हैं, मच्छर कर रहे हैं। विश्व में प्रतिवर्ष बहुत से लोग इस बीमारी से संक्रमित रहते हैं। जहाँ पर उष्णता ज़्यादा होती है वहाँ पर ये बीमारी होती है। अब मच्छर वाहक हैं तो सीधी सी बात है क्या क्या कारण होगा, जहाँ पर जल बहुत ज़्यादा जमा हुआ होगा, जैसे तालाब वगैरह होंगे, तो ये उसके कारण बन जाएंगे इस बीमारी के फैलने के। एक दिमागी बुखार होता है ये, ठीक है। आ, कारण क्या क्या रहेंगे इसके, तो इसका वाहक मच्छर होता है जो कि आमतौर पर तालाब, पोखर, धान के खेत आदि में प्रजनन करते हैं। जल जमाव और जलवायु में परिवर्तन के साथ बढ़ती हुई उष्णता ही इस बीमारी का प्रमुख कारण है, ठीक है। मच्छर वाहक है तो सीधी सी बात है, मच्छर कहाँ बन पनप रहे होंगे, जल जहाँ पर ज़्यादा होगा, बस वही क्या है कारण है इसका। जैसे अभी आप लोग, हम लोग के यहाँ पे होती ना, डेंगू हो गया और मलेरिया वगैरह होती, मच्छर से ही तो होती है बीमारियाँ ये। वैसे ही सेम जापानी मस्तिष्क ज्वर है, दिमागी बुखार होता है ये। इसके लक्षण क्या क्या हैं, तो इसका जो लक्षण है पहला, अगर हल्का है संक्रमण तो उस टाइम पे हल्का बुखार आ रहा होगा, सिर में दर्द होगा। लेकिन अगर तेज़ संक्रमण हो गया होगा, मतलब बहुत ज़्यादा ग्रस्त हो गए होंगे इस बीमारी से, वहाँ पर तेज़ बुखार होगा, सिर दर्द होगा, गर्दन में अकड़न वगैरह आपको महसूस होगी। नेक्स्ट है आपका गंभीर अवस्था में लकवे की संभावना भी इसमें होती है जापानी मस्तिष्क ज्वर में, ठीक है। तो इसके बारे में बहुत ज़्यादा तो कुछ था नहीं, बस अगर आपको शॉर्ट नोट में आए तो इतना आपके लिए पर्याप्त रहेगा कि आप लिख सकते हैं कि एक आपका दिमागी बुखार है, वायरस के द्वारा ये फैलता है, इसके वाहक होते हैं आपके मच्छर, और ये प्रतिवर्ष बहुत से लोग इससे संक्रमित हो जाते हैं। और कारण क्या है इसके फैलने का, तो मच्छर फैलते हैं, मच्छर फैलाते हैं। मच्छर कहाँ पे पनपते हैं, तो जहाँ पर जल ज़्यादा होता है, तालाब, नदी, पोखर, इन जगहों पर। और बढ़ती हुई जो जलवायु परिवर्तन हो रहा है उसके कारण बढ़ती हुई उष्णता भी इस बीमारी का एक प्रमुख कारण है, जिसकी वजह से बीमारी बढ़ती हुई जा रही है, ठीक है। बस इतना इसके लिए पर्याप्त रहेगा। नेक्स्ट है आपका असंक्रामक रोगों की बात करें तो असंक्रामक रोग बहुत इंपॉर्टेंट है आपके, क्योंकि यही आपका चैप्टर का नेम भी है। तो असंक्रामक रोग क्या होंगे, ये रोग आपके एक दूसरे के संपर्क में आ, आने से फैलते नहीं है। पहली बात तो ये हो गई, इसको याद रखो। दूसरी बात, ये रोग होते क्यों हैं? तो हार्मोन्स की गड़बड़ी के कारण, और सबसे बड़ा कारण क्या है, अनियमित जीवन शैली के कारण ये रोग उत्पन्न होते हैं। जो हमारा खान पान होता है वो बिगड़ जाता है या वो ठीक नहीं रहता, जो भी चीज़ें हम खा रहे हैं, एक्सरसाइज नहीं करते, नियमित रूप से व्यायाम प्राणायाम नहीं करते हैं, तो अनियमित जीवन शैली एक प्रमुख कारण है असंक्रामक रोगों के उत्पन्न होने का। कुछ मुख्य असंक्रामक रोग आपके सामने लिखे हुए हैं। पहला है आपका मधुमेह यानी कि डायबिटीज़, दूसरा है आपका उच्च रक्तचाप, ऐसे ही आपका निम्न रक्तचाप भी आ जाएगा, ठीक है, निम्न रक्तचाप यानी कि लो बीपी और हाई बीपी, ठीक है, रक्तचाप को बोलते हैं ब्लड प्रेशर। नेक्स्ट है आपका हृदय रोग भी एक असंक्रामक रोग है। मधुमेह की बात करें तो इस टाइम मधुमेह की बीमारी बहुत लोगों को है और मैं मुझे जैसा लगता है कि एक घर में एक इंसान को तो होगी ही होगी मधुमेह की बीमारी। इसको हम बोलते हैं डायबिटीज़ इंग्लिश में, शुगर भी लोग बोल देते हैं। ये होती क्यों है? तो हमारे शरीर में जो अग्नाशय ग्रंथि होती है वो अग्नाशय ग्रंथि एक हार्मोन स्रावित करती है जिसका नाम होता है इंसुलिन, ठीक है। जब वो इंसुलिन हार्मोन को कम स्रावित करने लगती है तो उस समय पे क्या होता है, हमारी बॉडी में जो ग्लूकोज का स्तर होता है वो सामान्य से बहुत अधिक हो जाता है और उसी स्थिति को हम कहते हैं मधुमेह की बीमारी, ठीक है। यानी कि क्या है, इंसुलिन हार्मोन्स हमारी बॉडी में निकल रहा है, लेकिन अग्न्याशय ग्रंथि जब उसका स्राव कम करने लगेगी तो उस टाइम पर जो इंसुलिन हार्मोन काम कर रहा था ग्लूकोज को मेंटेन करने का, पर वहाँ पर वो नियंत्रित नहीं कर पाता है, तो ग्लूकोज का स्तर क्या होता है रक्त में ज़्यादा होने लगता है और वही क्या है आपका मधुमेह। इसीलिए आपने देखा होगा डायबिटीज़ का अगर कोई पेशेंट है तो उसको इंसुलिन के इंजेक्शन लगाए भी जाते हैं, यानी कि उसको कृत्रिम रूप से इंसुलिन दिया जाता है ऊपर से, ठीक है। इंसुलिन काम क्या करता है? तो इंसुलिन आपका एक हार्मोन है, इस चीज़ को ध्यान रखना, और ये हमारे शरीर में रक्त के शुगर के स्तर को नियंत्रित करने में प्रयोग होता है, ठीक है। ये हमारे शरीर का जो शर्करा का स्तर है ब्लड का, उसको ये कंट्रोल करता है। मधुमेह होने के कारण क्या क्या है? तो मधुमेह होने का प्रमुख कारण तो आपका है आनुवंशिकता, ठीक है, जैसे पेरेंट्स को होगी तो उनके बच्चों को भी आएगी, और दूसरा कारण है कि अनियमित जीवन शैली, ठीक है। मधुमेह के प्रकार तो दो प्रकार की मधुमेह होती है, टाइप वन और टाइप टू, और एक आपकी गर्भावस्था के दौरान भी मधुमेह होती है, तो ये कोई टाइप में तो नहीं आएगा। टाइप वन टाइप टू में क्या है, ये आपकी बालकों और युवावस्था जो के जो होंगे लोग उनको हो जाती है। और जो टाइप वन बीमारी होती है मधुमेह की, इसमें क्या होता है, जो अग्न्याशय ग्रंथि होती है वो इंसुलिन को पैदा ही नहीं करती है, ठीक है। और टाइप टू जो आपका होता है इसमें क्या होता है, ये अनियमित जीवन शैली यानी कि अगर हमारा खान पान गलत है या फिर हमें कुछ और कोई बीमारी है तो वहाँ पर ये आपकी हो जाती है टाइप टू, ठीक है।
नेक्स्ट है आपका मधुमेह की जांच। तो मधुमेह की जांच के लिए खून की जांच करवाई जाती है, जिसमें आपके शर्करा के स्तर को पता लगा पाते हैं। दो प्रकार से होती है, पहली तो आपकी खाली पेट होती है और दूसरी क्या होती है, आपकी भोजन करने के दो घंटे के बाद इसकी टेस्टिंग होती है, ठीक है। अगर आपके घर में किसी को है तो आपको बहुत अच्छे से पता होगा इसके बारे में। इसके स्तर को अगर बात करें तो देखो आपको अलग-अलग देखने को मिलेगा। बहुत सी जगह अगर आप देखेंगे, आपने पढ़ा होगा तो है क्या आजकल, आजकल जो मतलब जैसे कोई डायबिटिक पेशेंट है तो उसके लिए स्तर इसका अलग होता है। एक बार अगर उसको बीमारी हो गई डायबिटीज़ की तो उसके लिए ये स्तर बिल्कुल अलग हो जाएंगे, ठीक। तो सामान्य मनुष्य या स्वस्थ मनुष्य के लिए रक्त में शर्करा का जो मात्रा होगी वो खाने से पहले यानी कि खाली पेट रहती है सत्तर से एक सौ दस और भोजन के बाद रहनी चाहिए एक सौ दस से एक सौ चालीस। अगर इससे ज़्यादा है इसका मतलब क्या है कि उसको डायबिटीज़ है। शुरुआत जैसे वन फोर्टी फाइव निकल आती है, अगर आप टेस्ट कराते हैं वन फिफ्टी फाइव निकल के आ रही है, इसका मतलब क्या है कि आपको मतलब शुरुआत है वहाँ पर, ठीक है। कंट्रोल की जा सकती है। शुरू में क्या है कि हम अगर व्यायाम करने लगते हैं, जैसे योगा वगैरह हो गया आपका, अनुलोम विलोम, कपालभाति, ये क्वेश्चन आपके में आया हुआ था कि मधुमेह, अगर मधुमेह से पीड़ित कोई व्यक्ति है तो उसको अपनी जीवन शैली में क्या सुधार करने चाहिए, ये क्वेश्चन आपका दो हज़ार अठारह में पूछा गया है। तो वहाँ पर इन चीज़ों को आप ऐड कर सकते हैं कि नियमित रूप से एक्सरसाइज, मेडिटेशन, मेडिटेशन और आपका व्यायाम, प्राणायाम, ये सब आप कर सकते हैं। साथ साथ खाने पीने पे बहुत ध्यान देना, जैसे मीठी चीज़ें हो गई वो सब बिल्कुल नहीं खानी है। तो ये सब क्या है आपके मधुमेह की बीमारी जब हो जाती है उसके बाद क्या बदलाव करने पड़ेंगे उसके अंतर्गत आप लिखेंगे। नेक्स्ट, अगर मधुमेह के लक्षणों की बात करें तो इसका लक्षण क्या है कि त्वचा में खुजली होना, थकान और कमजोरी महसूस होना, पैरों में सुन्नता या झंझनाहट बहुत से लोगों को होती रहती है, उनके पैर झंझनाते रहते हैं और भूख बहुत लगती है, इसीलिए इनको हर दो घंटे में कहते हैं कुछ ना कुछ खाते रहना चाहिए। लेकिन वही जो इनके लिए मतलब ठीक है खाने के लिए वो चीज़ें। दूसरे अगला पॉइंट है वज़न कम होना, अचानक से वज़न गिरने लगता है इन लोगों का। बहुत से लोग आपने शायद अपने आसपास देखे भी होंगे, बहुत हट्टे कट्टे होंगे, लेकिन जब उन्हें एक बार डायबिटीज़ की बीमारी होगी तो आप देख पाएंगे कि उनकी बहुत ज़्यादा उनका वेट लॉस हो गया है, तो वज़न भी अचानक से कम हो जाता है। और सबसे प्रमुख जो आपको चीज़ देखने को मिलेगी जिसको आप देख सकते हैं कि अगर इनको चोट लग जाती है तो इनका घाव बढ़ने में बहुत समय लगता है, इसलिए इन मधुमेह के जो रोगी हैं इनको इस चीज़ का भी ध्यान रखना चाहिए कि ऐसे मतलब इत, अपना इतना ख्याल रखें कि चोट चपेट ना लगे, तो वहाँ पर आराम से इनका जो घाव वगैरह है होगा नहीं तो भरने में समय नहीं लगेगा। नेक्स्ट है मधुमेह का उपचार कैसे करना है। तो जब मधुमेह का मतलब मधुमेह की बीमारी हो जाती है उस टाइम पे हमें क्या ध्यान रखना पड़ेगा, तो संतुलित आहार लेने चाहिए, फास्ट फूड, घी, तेल वाले जो चीज़ें हो, ज़्यादा वसायुक्त जो भोजन होता है उसको नहीं करना चाहिए या उसका सेवन कम कर देना चाहिए। ज़्यादा मीठे जो पदार्थ हो गए यानी कि जो भी आपकी स्वीट्स हो गई, मिठाइयाँ हो गई, वो बहुत कम लेनी चाहिए।
मीठे फलों व जूसों से भी परहेज करना चाहिए, जैसे आपका आम हो गया, केला हो गया, अंगूर, जो मीठे फल होते हैं इनसे भी दूर रहना चाहिए। और जो आपके आ, क्या कहते हैं जूस वगैरह हैं वो भी नहीं ज़्यादा लेने चाहिए। एक्सरसाइज व योगा नियमित रूप से करना चाहिए। और चिंता, आप सभी जानते हैं, चिंता और तनाव से जितना हो सके दूर रहें, क्योंकि जो भी बड़े या बुज़ुर्ग लोग होते हैं वो बहुत टेंशन लेते हैं और उनको आधे से ज़्यादा बीमारियां इस टेंशन की वजह से ही होती हैं। तो जितना हो सके चिंता और तनाव से बचने का प्रयास करें। और पांचवा पॉइंट है आपका कि नियमित रूप से शुगर लेवल की जांच कराते रहें कि कितना क्या बढ़ रहा है, क्या घट रहा है, कैसा है आपका स्तर। और सिक्स जो पॉइंट है आपका, बिना डॉक्टर की सलाह के कभी भी कोई दवाई नहीं लेनी चाहिए, ठीक है। बहुत से लोग होते हैं ना कि इधर उधर से पूछा या किसी ने बता दिया वही दवाई लेने लगते हैं, तो उससे भी काफ़ी सारी बीमारियां हो सकती हैं। होता क्या है, बहुत सी चीज़ें ऐसी होती हैं जब मधुमेह की बीमारी हो जाती है तो ये बहुत ज़्यादा जब लंबे समय तक रहेगी तो ये आपके जो अंदर के ऑर्गन्स है, जैसे आपका हो गया किडनी यानी कि गुर्दे, इस पर भी इफ़ेक्ट कर सकती है, ठीक है। लिवर वगैरह हो गए तो पहले तो आपका किडनी पर ही असर पड़ता है। तो इसीलिए क्या है, जितना भी हो सके प्रयास करना है कि अपनी जो भी जीवन शैली है उसमें बदलाव करना शुरू कर दें, ठीक है। तो ये आज मैंने आपका जो इतना ही रखते हैं, आपका मधुमेह के बारे में हो गया। नेक्स्ट क्लास में हम मिलेंगे रक्तचाप यानी कि हाई ब्लड प्रेशर और लो ब्लड प्रेशर और साथ साथ आपका जो हृदय रोग है उसके बारे में कुछ चीज़ें पढ़ेंगे, क्योंकि क्वेश्चन आपके यहाँ से पूछे जाते हैं और चैप्टर आपका दिया है तो सीधी सी बात है आपके हर चैप्टर से एक क्वेश्चन आना ही आना है, चाहे वो लॉन्ग में आए चाहे वो शॉर्ट में, तो इन सबको भी हम कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक अपना ख्याल रखिए। Thanks for watching and please like share and subscribe my channel. Bye bye, take care.